हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जो spindle है वो किस तरीके से डिक्लैम्प होता है डिक्लैम्प सिलेंडर की मदद से। तो सबसे पहले समझते हैं spindle जो drawbar है उसके पार्ट्स को। तो सबसे आगे आपको क्लैंपिंग यूनिट दिख रही होगी, कॉलेट, उसके बाद drawbar और उसके बाद आपको क्लैंपिंग सिलेंडर दिख रहा होगा, साथ में आपको कुछ अडेप्टर्स दिख रहे होंगे, साथ में ही लास्ट में रोटरी यूनियन आपको दिख रही होगी। तो यहाँ पे ये ओटीटी का जो सिलेंडर है उसी के बारे में मैं आपको असेंबली उसकी बताने वाला हूँ। सबसे पहले समझते हैं कि spindle में ये क्लैम्प डिक्लैम्प होता कैसे है। तो आपको दिख रहा होगा spindle अभी रोटेट कर रहा है। रोटेट करता है जब क्लैंपिंग कंडीशन होती है टूल की। तो यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे, यहाँ पे देखिए जैसे ही वहां पे डिक्लैम्प सिलेंडर ऑपरेट होगा, यहाँ पे टूल बाहर आ जाएगा, कॉलेट ओपन हो जाएगा और कॉलेट ओपन होगा तो spindle वहां पे उस समय रुका हुआ रहेगा और जैसे ही टूल वहां पे लगेगा और टूल जैसे ही क्लैंप होगा वहां पे, उसके बाद ही spindle मोटर को वहां पे रनिंग की कमांड मिलेगी। तो ये होता है ऑपरेशन दोस्तों। नॉर्मली कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कि सिलेंडर का काम क्या होता है, क्लैम्प करना या फिर अनक्लैम्प करना। तो यहाँ पे दोस्तों ये क्लियर होना चाहिए आपको कि spindle जो अनक्लैम्प सिलेंडर लगा रहता है spindle के पीछे, उसका जो काम होता है वो drawbar को डीक्लैम्प, मतलब टूल को डीक्लैम्प करना होता है। वो टूल को डीक्लैम्प करता है drawbar को पुश करके। तो drawbar को जब पुश करता है तो कॉलेट आगे की तरफ बढ़ता है और टूल हमारा डीक्लैम्प हो जाता है और जो स्प्रिंग फोर्स है उससे हमारा tool clamp होता है जब सिलेंडर पीछे होता है। तो देखिए इस तरीके से ये अडेप्टर को पकड़ता है। ये जो पीछे आपको दिख रहा होगा ये ग्रिपर में ये अडेप्टर है जो drawbar के पीछे लगा हुआ रहता है। तो ये पूरा सिलेंडर मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले समझते हैं कि फंक्शनिंग कैसे करता है। अगर देखिए दोस्तों इस तरीके से अगर ये देखिए क्लैम्प डिक्लैम्पिंग ऑपरेशन हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे जो येलो कलर का है, येलो कलर का वो सिलेंडर है पूरा, आगे आपको ग्रिपर दिख रहे होंगे। तो जैसे ही तेल जा रहा है देखिए पीछे से, तो ये आगे की तरफ मूव कर रहा है, drawbar डिक्लैम्प कर रही है टूल को, और जैसे ही पीछे जा रहा है और drawbar टूल को क्लैम्प कर लेती है। तो इस तरीके से क्लैम्प डिक्लैम्प यहाँ पे फंक्शनिंग होती है। इसमें कई पार्ट्स होते हैं जो हम आगे समझेंगे। तो देखिए मैंने सारे पार्ट्स को अलग-अलग रख लिया है। यहाँ पे कई तरीके के पार्ट्स होते हैं। यहाँ पे कुछ सिलेंडर की हाउसिंग है, सिलेंडर है, सिलेंडर हमारी पिस्टन रॉड है, उसके बाद जो ग्रिपर के जॉ हैं वो भी यहाँ पे दिख रहे होंगे आपको आ, मेरे हाथ पे। उसके बाद देखिए कई इसमें स्प्रिंग्स होती हैं जो कि वहाँ पे आ, जो रिट्रैक्शन सिलेंडर को हेल्प करती हैं रिट्रैक्ट होने के लिए। तो सबसे पहले देखिए असेंबली के टाइम पे हमें सबसे सारे पार्ट को अच्छे से क्लीन कर लेना है, उसमें कोई डस्ट ना हो, कोई बर्न ना हो। तो मैंने सारे पार्ट्स को अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब सबसे पहले मैं हाउसिंग में सिलेंडर जो पिस्टन रॉड है वो लगाने के लिए जा रहा हूँ। तो देखिए पिस्टन लगाते वक्त ये ध्यान रखिएगा सील आपकी पूरी तरीके से ग्रीस होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे अगर आपका जो ड्राई रहेगी या गंदगी रहेगी कुछ, और आप अगर उसको अब नॉर्मल तरीके से डालेंगे तो वहाँ पे आपकी जो सील है वो वहाँ पे डैमेज हो सकती है। तो इसको बिल्कुल हल्के से पुश करिए। हल्के से पुश करते हुए आप देखिए कहीं से अलाइनमेंट डिस्टर्ब तो नहीं हो रहा है। तो अगर ये बिल्कुल बराबर है पूरे सरफेस पे और देखिए कहीं से अगर कम ज़्यादा है तो आप उसको बराबर कर सकते हैं हल्के हल्के पुश करके। तो देखिए मैंने बिल्कुल हाथ से ही इसको पुश करके आराम से डाल दिया है। तो इस तरीके से अगर ज़रूरत पड़े आपको तो आपको मैलेट का यूज़ करना है, आपको कोई हार्ड हैमर का यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पे आप रबर मैलेट या फिर देखिए जो लाइलॉन वाला मैलेट है उसका यूज़ कर सकते हैं इसको थोड़ा बहुत एडजस्ट करने के लिए। तो इस तरीके से एडजस्ट करते हुए देखिए मैंने अभी जो पिस्टन है उसको अंदर डाल लिया है। तो ये सिलेंडर हाउसिंग में अभी चला गया है, ठीक है। देखिए अब दोस्तों दूसरा हम पार्ट असेंबल करेंगे इसमें। ये पार्ट है जिसमें से हमारे जो सिलेंडर की रॉड है वो पास होती है। इसमें रॉड सील लगी रहती है और साथ में कुछ स्टैटिक सील्स भी हैं जो फिक्स रहती हैं सिलेंडर हाउसिंग के अंदर। तो इस तरीके से आपको देखिए सिक्स होल यहाँ पे दिख रहे होंगे। इसमें सिक्स रॉड टाइप के हैं जिसमें खुद में भी ओरिंग लगी हुई है ताकि डस्ट और कुछ पार्टिकल अंदर ना जाए। तो इस तरीके से इसको अलाइन करते हुए आराम से इसको पुश कर लेना है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिस अलाइन करके आप इसको ना डालिएगा, अदरवाइज आपका जो भी ओरिंग है वो यहाँ पर डैमेज हो सकती है। तो ये डालने के बाद देखिए दोस्तों हमने अच्छे से बैठाने के बाद यहाँ पे पंद्रह से सोलह स्प्रिंग के होल बने हुए हैं, अलग अलग होल बने हुए हैं, तो ताकि स्प्रिंग यहाँ पे निकले ना होल से। जब हम इसको तिरछा करें और हम दूसरे इस पे काम करेंगे तो हम थोड़ा सा ग्रीस लगा के यहाँ पे इसको स्प्रिंग हम सारी यहाँ पे लगा दे रहे हैं। तो हमने सारे स्प्रिंग देखिए एक एक करके लगा लिए। अब दोस्तों हम लगा रहे हैं जिसमें कि एलवीडीटी सेंसर होता है। इसका मतलब ये दोस्तों ये है एलवीडीटी सेंसर वाली यूनिट जो कि एक सिलेंडर का ही पार्ट है, लेकिन इसमें अंदर एक सेंसर होता है जो कि इस रॉड को, जो कि हमारा जो ये रॉड होती है जिसमें हमारा एक डॉग भी माउंट है, तो ये इसको सेंस करता है। नॉर्मली एलवीडीटी क्या होता है, एलवीडीटी एक ट्रांसड्यूसर होता है जो कि वोल्टेज डिफरेंस से बताता है कि हमारा जो मूवमेंट हुआ है वो कितना हुआ है। दोस्तों इसका यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि क्लैम्प, डी क्लैम्प और विद tool clamp और विदाउट tool clamp के टाइम पे जो spindle drawbar की जो पोजीशन होती है वो अलग-अलग होती है। मतलब कि उसमें आपको पता होगा जब डी क्लैम्प होता है तो drawbar आगे मूव करती है, जब क्लैम्प विद टूल होगा तो पीछे मूव करेगी, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं करेगी जितना विदाउट tool clamp में करेगी। तो उसके ही पोजीशन को कि क्या कंडीशन है उसकी drawbar पे, तो उसको करने के लिए ये एलवीडीटी हमारा ट्रांसड्यूसर यूज होता है। तो इस यूनिट को भी मैंने देखिए आराम से बिल्कुल पुश करता हुआ फिर यहाँ पे मैच करवा दिया है। यहाँ पे आपको एक स्लॉट टाइप का दिख रहा होगा जो मैंने एलवीडीटी वाली यूनिट लगाई हुई है, उसको आपने हाइड्रोलिक फिटिंग वाली जगह पे रखना है। तो इस तरीके से मैच आपका हो जाएगा। अगर ये मैच नहीं होता है होल तो आपको क्या करना है, आपको हल्का हल्का सा इसको रोटेट कर लेना है। रोटेट करके आपको जो भी होल के साथ आपको अलाइन कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों इसमें आपको अगर आ, क्योंकि ये नॉर्मली लूज ना हो उसके लिए हम हल्का हल्का इसमें थ्रेड लॉक यूज़ करेंगे ताकि जो भी बोल्ट हम टाइट करें वो सिक्योर रहें, वो लूज ना हो। क्योंकि यहाँ पे नॉर्मली ये जो यूनिट है दोस्तों वो आगे पीछे मूव करती है जब क्लैम डी क्लैम के टाइम पे। तो आ, अगर ये दोस्तों अगर लूज होने के इसमें चांस हो सकते हैं तो यहाँ पे हमने अच्छे से इसमें हल्का सा हल्का लॉक टाइट लगा के यहाँ पे टाइट कर लिया है। टाइट करने के बाद दोस्तों पीछे आपको एक यूनिट दिख रही होगी जो कि रोटरी यूनियन है। रोटरी यूनियन का काम तो सभी को पता होगा। रोटरी यूनियन का काम होता है दोस्तों कि कूलेंट की सप्लाई करना। नॉर्मली रोटरी यूनियन का जो बाहर बाहर का पार्ट होता है वो फिक्स रहता है और अंदर इसमें जो पार्ट है वो spindle के साथ रोटेट कर रहा होता है। तो इस तरीके से दो हिस्सों में ये होता है। दो हिस्सों में होने के इसका यूज़ ये है कि ये हमारा कूलेंट पाइप इसमें फिक्स रहेगा पीछे वाले पार्ट में और आगे वाला पार्ट spindle के साथ रोटेट करेगा और बीच में इसमें सीलिंग होती है जिससे कूलेंट हमारा लीक ना हो। तो देखिए इस तरीके से पीछे वाला पार्ट हमने पूरा असेंबल करने के बाद अब आगे की तरफ असेंबली करते हैं। यहाँ पे आपको एक प्लेट दिख रही होगी, ये प्लेट होती है जो कि हमारे ग्रिपर्स जो इसमें होते हैं डिक्लैम सिलेंडर में उसको होल्ड करने के लिए होती है। तो दोस्तों ये जो आपको अभी मैं फ्लैंज दिखाऊंगा, ये देखिए ये इस तरीके का फ्लैंज होती है जो कि अंदर जो इसका बोर है वो स्ट्रेट ना होके थोड़ा सा टेपर रहता है ताकि इसमें एक बार ग्रिपर फंस जाए तो बाहर ना आए। तो देखिए स्प्रिंग स्प्रिंग से ये थोड़ा सा हमारा स्प्रिंग फोर्स से थोड़ी सी टेंस में रहती है। तो यहाँ पे जो दो बोल्ट आपको मैं पीछे यहाँ पे लंबे लंबे दो बोल्ट होते हैं जो कि पीछे ओटीटी जो हमारा सेंसर वाली यूनिट से होते हुए पूरे सिलेंडर से आर पार जाते हैं। तो ये बोल्ट जो होते हैं वो इस फ्लेंज को टाइट कर रहे होते हैं दो पोजीशन पे, दो स्क्रू होते हैं तो वो इन आ, इस प्लेट को टाइट करेंगे। तो देख रहे होंगे आप यहाँ पे इस कंडीशन में हमारे जो ग्रिपर हैं, जो ग्रिपर हैं वो जा नहीं रहे हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे स्पेस जनरेट करना पड़ेगा जिसके लिए हमें ये एडेप्टर प्लेट को थोड़ा सा और टाइट करना पड़ेगा। तो हम अगली प्रोसेस वही करेंगे क्योंकि यहाँ पे ग्रिपर सही से लग नहीं रहे हैं। तो जो गैप यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अभी आ, आ, तो मैं वो मैंने पूरा कम कर लिया है। वो कम कर, करेंगे कैसे दोस्तों, वहाँ पे पीछे जो दो स्क्रू हैं उनको हम लंबे वाले जो स्क्रू हैं एम फाइव के सॉरी एम सिक्स के, तो उनको हम टाइट कर लेंगे तो ये पूरा गैप यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा और यहाँ पे जो स्पेस है ग्रिपर रखने के लिए वो हमें मिल जाएगा। तो देखिए सारे आ, हमने ग्रिपिंग जो अलग अलग पीसेस थे वो सारे रख लेने हैं। यहाँ पे छः पीसेस का यूज़ हो रहा है तो दो दो के सेपरेशन में ये तीन जगह पे आएंगे। तो ये रखने के बाद देखिए दोस्तों।
देखिए, रखने के बाद सबको बराबर अच्छे से रखते हुए हमें एक स्प्रिंग को यहाँ पे इस पे लगा देना है। ये स्प्रिंग इनको सबको एक साथ बना के रखेगी। अब देखिए, जैसे ही स्प्रिंग हमारी लग जाएगी तो अब ये आ, हमारे सब एक साथ हो गए हैं और नीचे आपको दिख रहा होगा जैसे हमने डाले थे तो ये निकलने का चांस, ये निकले ना, उसके लिए हम दोबारा से इसको जो पीछे हमने बोल्ट टाइट किए थे उनको लूज कर देंगे। लूज करते ही वो स्प्रिंग टेंशन से ये जो प्लेट के बीच में आपको अभी गैप बिल्कुल नहीं दिख रहा होगा, जो दो प्लेट्स आपको दिख रही हैं आगे फ्रंट पे, तो वहां पे गैप बनता हुआ दिख रहा होगा। धीरे धीरे गैप जो हमारी फ्लैंज है वो आगे बढ़ रहा है और फ्लैंज जितना आगे बढ़ेगा जो हमारा ग्रिपर है वो लॉक हो जाएंगे फ्लैंज के अंदर और उसके बाद वो बाहर नहीं आएंगे, वहीं पे हमारे मूवमेंट करते रहेंगे। तो ये जो ग्रिपर होते हैं नॉर्मली आपको सिलेंडर जो हमारे drawbar के पीछे एक अडेप्टर होता है उसको ये होल्ड करता है ग्रिपर, जब हमारा टूल डिक्लैम्प करने के लिए जो उसकी शाफ्ट होती है सिलेंडर की वो आगे आती है। ये ग्रिपर में देखिए इस तरीके से जो पीछे आपका पार्ट लगा रहता है drawbar में, उसको ये इस तरीके से होल्ड करता है ड्यूरिंग टूल डिक्लैम्पिंग, ताकि हमारा जो सिलेंडर के माउंटिंग बोल्ट पे लोड ना आए। तो इस तरीके से ये ग्रिप करके इसको ग्रिपिंग फोर्स पीछे की तरफ जाता है, जबकि जो सिलेंडर का फोर्स है आगे की तरफ जाता है, तो उस तरीके से ये फोर्सेस को बैलेंस कर लेता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपने देखा कि किस तरीके से हमने सिलेंडर को डिसमेंटल किया है, ये सिलेंडर क्यों यूज होता है और कैसे हमारा टूल डिक्लैम्प और क्लैंपिंग होती है यूनिट के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज मैं बताने जा रहा हूँ आपको, जो एक गैप रहता है फ्लेंज में, नॉर्मली ये फ्लेंज के बीच आपको जो गैप दिख रहा होगा ये मैंने पाँच एम एम के आसपास रखा हुआ है। ये गैप दोनों तरफ से आप बराबर रख लीजिए ताकि जो प्लेट है वो जो या फ्लेंज है जो बिल्कुल स्ट्रेट मूव करे, अदरवाइज ये टिल्ट होगी तो वहां पे इसके क्रैक होने के चांस हैं। तो दोनों तरफ हमने जहां पे भी स्क्रू हमने दोनों टाइट किए थे तो वहां पे हमने बराबर गैप रख लिया है। बराबर गैप रखने के बाद इनको पीछे हम सिक्योर कर लेंगे, पीछे यहाँ पे डस्ट ना जाए और ये लूज ना हो उसके लिए देखिए इस तरीके का अरेंजमेंट दिया रहता है।